आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ Raksha bandhan special mithai की रेसिपी। दोस्तों, आज हम Milk powder से बहुत ही टेस्टी barfi बनाएंगे और इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। बिल्कुल halvai Jaisi barfi आज हम घर पर बनाकर तैयार करेंगे। Hello friends, welcome back to my channel. Milk powder से जब भी हम barfi बनाते हैं, इसे बनाना तो आसान होता ही है फ्रेंड्स, बहुत ही कम टाइम में ये बनकर तैयार हो जाती है। और आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा सॉफ्ट है, बिल्कुल बाज़ार जैसी barfi बनकर तैयार हुई है। मुझे पूरी उम्मीद है आपको आज की रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए जल्दी से बिना देरी किए इसे बनाना शुरू करते हैं। और अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आती है फ्रेंड्स, तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। बिना मावा के मुंह में घुल जाने वाली barfi बनाने के लिए सबसे पहले हमने गैस के ऊपर एक पैन को रख लिया है, लेकिन अभी तक हमने गैस के फ्लेम को ऑन नहीं किया है। अब हम इसमें डाल देंगे आधा कप दूध। अब हम इसमें डाल देंगे एक चौथाई कप देसी घी। इसमें देसी घी डालने से mithai काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट बनती है, यानी कि barfi काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट बनेगी। और इसके बाद हम इसे थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। दूध और घी को आप अच्छे से इस तरह से मिक्स कर लीजिए। अभी तक हमने गैस के फ्लेम को ऑन नहीं किया है, बंद फ्लेम पे ही हमें पहले सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। तो अब हम इसमें डाल देंगे डेढ़ कप Milk powder. यहाँ पर मैंने होल Milk powder का इस्तेमाल किया है। होल Milk powder से mithai काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट तो बनती है, वो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी भी बनकर तैयार होती है। हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसके अंदर बिल्कुल भी गुठलियाँ वगैरह ना रहें। जब आप इसे इस तरह से मिक्स कर लेंगे तो ये बिल्कुल स्मूथ हो जाएगा, एकदम सॉफ्ट डो के जैसा बनकर तैयार हो जाता है फ्रेंड्स। इसके बाद हम गैस के फ्लेम को ऑन करेंगे और इसे पकने के लिए रखेंगे। हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल स्मूथ हो चुका है, इसके अंदर बिल्कुल भी गुठलियाँ वगैरह नहीं है। तो अब हम गैस के फ्लेम को ऑन कर लेंगे और लो फ्लेम पे इसे इस तरह से पकाएंगे। हमें इसे चलाते हुए ही पकाना है और गैस के फ्लेम को आपको तेज़ नहीं करना है। अगर आप गैस के फ्लेम को तेज़ करेंगे तो mithai का जो कलर है वो चेंज हो सकता है, डार्क हो सकता है, इसलिए हम इसे लो फ्लेम पे ही पकाएंगे क्योंकि ये barfi बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। इसको बनने के लिए बिल्कुल भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। जब ये थोड़ा सा गर्म हो जाएगा उसके बाद हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। तो ये हल्का सा गर्म हो चुका है, तो अब हम इसमें आधा कप पाउडर शुगर ऐड करेंगे। चीनी को आप मिक्सी में पीस लीजिए और इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे। अगर आप रेगुलर चीनी इसमें डालते हैं तो barfi को बनने में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगेगा फ्रेंड्स। यहाँ पर मैंने पाउडर शुगर का इस्तेमाल किया है ताकि barfi जल्दी से बनकर तैयार हो जाए। हम चीनी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब ये चीनी अच्छे से मिक्स हो जाती है तो ये थोड़ी देर में आप देखेंगे कि मेल्ट होना शुरू हो जाएगी और ये जो मिश्रण है वो थोड़ा सा पतला हो जाएगा। बिना चाशनी बिना मावा के इस barfi को बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। बिल्कुल मावे जैसा इस barfi में टेस्ट आता है फ्रेंड्स। आप देख सकते हैं यहाँ पर चीनी अच्छे से मिक्स हो चुकी है और ये मिश्रण थोड़ा सा पतला हो चुका है। अब हम लगातार चलाते हुए इसे तब तक पकाएंगे जब तक ये अच्छे से पैन को छोड़ना शुरू ना कर दे। तो अब हम फ्लेवर के लिए इसमें थोड़ा सा मैं यहाँ पर केवड़ा वाटर ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने दो तीन ड्रॉप्स केवड़ा जल के डाल दिए हैं।
अगर आपके पास केवड़ा जल नहीं है तो आप इसकी जगह पे यहाँ पर थोड़ा सा इलायची का पाउडर डाल सकते हैं, उससे भी मिठाई का जो फ्लेवर है काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो जाता है। तो अब हम लगातार चलाते हुए इसे तब तक पकाएंगे जब ये अच्छे से पैन को छोड़ना शुरू कर देगा। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसने पैन को छोड़ना शुरू कर दिया है। मैं आपको चेक करना भी बताऊंगी कि आप किस तरह से चेक कर सकते हैं कि ये बर्फ़ी जमने के लिए तैयार हुआ है या नहीं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बिल्कुल सॉफ्ट डो के जैसा हो गया है। तो अब हम थोड़ा सा मिश्रण लेकर एक कटोरी में निकाल लेंगे और इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे और इसके बाद हम इसे चेक करेंगे। तो मेरे हिसाब से ये तैयार हो गया है। तो अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे। तो चलिए इसे चेक कर लेते हैं। हम इसकी बॉल बनाकर देखेंगे। अगर ये बॉल इस तरह से बन रही है, इसका मतलब ये बिल्कुल तैयार है, बर्फ़ी अच्छे से जम जाएगी। अगर आपको लगे कि ये हाथों से चिपक रहा है तो आप इसे थोड़ी देर के लिए और पका लीजिए। बर्फ़ी के लिए मिश्रण बिल्कुल तैयार हो चुका है फ्रेंड्स। और अब हम एक ट्रे को ग्रीस कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक बर्फ़ी वाली ट्रे ली है, इसको घी के साथ हम ग्रीस कर लेंगे। अगर आपके पास बर्फ़ी वाली ट्रे नहीं है तो आप कोई बच्चों का लंच बॉक्स ले सकते हैं या फिर कोई स्टील की थाली भी ले सकते हैं, उसमें भी आप बर्फ़ी को सेट कर सकते हैं। तो चलिए हमने ट्रे को थोड़ा सा ग्रीस कर लिया है और इसके बाद ये बर्फ़ी वाला मिश्रण हम इसमें डाल देंगे और डालने के बाद इस तरह से इसे फैला लेंगे। बर्फ़ी जितनी मोटी या पतली आपको पसंद है उस हिसाब से आप बर्फ़ी को सेट कर सकते हैं। तो ऊपर से एकदम स्मूथ कर लीजिए और इसके बाद हम इसे थोड़ा सा गार्निश करेंगे। मैंने बर्फ़ी की मोटाई उतनी ही रखी है जितनी हम बाज़ार से लेकर आते हैं। तो चलिए अब हम इसे थोड़ा सा गार्निश कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने थोड़े से बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट्स लिए हैं। थोड़े से बारीक कटे हुए बादाम और पिस्ता के साथ हम इसे गार्निश कर लेंगे। आप चाहें तो इसे चांदी के वर्क से भी डेकोरेट कर सकते हैं। ड्राई फ्रूट्स हम सबके घर में मिल जाते हैं फ्रेंड्स, तो इसलिए मैंने इसे ड्राई फ्रूट से ही गार्निश किया है। और हल्का सा इन ड्राई फ्रूट्स को आप प्रेस कर दीजिए ताकि जब हम इसकी कटिंग करेंगे तो ये बाहर नहीं निकलेंगे। तो अब हम इसे सेट होने के लिए दो घंटे के लिए रूम टेम्परेचर पे ही छोड़ देंगे, यानी कि आप रूम में ही इसे रख दीजिए, ये बहुत बढ़िया से सेट हो जाती है। अगर आपको ज़्यादा जल्दी है तो आप इसे थोड़ी देर के लिए फ्रिज में भी रख कर सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए बर्फ़ी अच्छे से सेट हो चुकी है, इसको रखे हुए दो घंटे हो चुके हैं। तो चलिए अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे, यानी कि इसके पीसेस को काट लेंगे। तो सबसे पहले मैंने इसे थोड़ा सा किनारे से इस तरह से काट दिया है ताकि सारे पीसेस एक ही साइज़ के निकलें। और आप देख सकते हैं कि ये कितनी ज़्यादा सॉफ्ट बर्फ़ी तैयार हो गई है। अब हम बर्फ़ी को काट लेंगे। बर्फ़ी के पीसेस आप अपनी पसंद के अनुसार रख सकते हैं, यानी कि आपको बर्फ़ी के पीस थोड़े छोटे या बड़े जिस तरह से भी पसंद है उस हिसाब से आप इसे काट लीजिए। और ये लीजिए, Bina mava Bina chashni बिल्कुल मावा जैसी बर्फ़ी को हमने घर पर बनाकर तैयार कर लिया है। Milk powder से बर्फ़ी बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान होता है फ्रेंड्स, आप इसे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। टेस्ट में ये बहुत ही ज़्यादा शानदार है। इसको खाने के बाद आपको बिल्कुल भी पता नहीं चल पाएगा कि आप मावा वाली बर्फ़ी नहीं खा रहे हैं। बाज़ार की महंगी mithai आपको इसके आगे फीकी लगेगी। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर बनाकर देखिए, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। मिलते हैं फ्रेंड्स एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.